नमस्कार, वक्त हो चला है Masla का और मैं हूं आपके साथ गौरव राजेंद्र। Kuldeep Bishnoi के इस्तीफे के बाद खाली हुई आदमपुर हलके की सीट को लेकर उपचुनाव का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आदमपुर हलके के लिए 3 नवंबर को मतदान होगा और 6 नवंबर को उपचुनाव के नतीजे सामने आएंगे। वहीं प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने आदमपुर उपचुनाव को लेकर कहा कि उपचुनाव को लेकर कांग्रेस पूरी तरह से तैयार है। आदमपुर उपचुनाव को लेकर सर्वे कराया जा रहा है, जो मजबूत उम्मीदवार होगा उसे ही चुनाव में उतारा जाएगा। एक रिपोर्ट देखिए, उसके बाद इसी मुद्दे पर होगी चर्चा। आदमपुर हलके के लिए उपचुनाव की घोषणा, 3 नवंबर को होगा उपचुनाव के लिए मतदान, 6 नवंबर को आएंगे नतीजे। Kuldeep Bishnoi के इस्तीफे के बाद खाली हुई है सीट। कांग्रेस की टिकट पर विधायक थे Kuldeep Bishnoi, अब बीजेपी में शामिल हो गए हैं Kuldeep Bishnoi. आदमपुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव का शेड्यूल जारी हो गया है। यहां 3 नवंबर को वोटिंग होगी। लगभग 2 महीने पहले Kuldeep Bishnoi के इस्तीफे के बाद आदमपुर विधानसभा सीट खाली हुई थी। कांग्रेस पार्टी से नाराजगी के कारण उन्होंने विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। कुलदीप ने अब बीजेपी की सदस्यता ले ली है। अब वह अपने बेटे भव्य को अपनी इस सीट से चुनाव लड़ाना चाहते हैं। साथ ही Haryana बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ओपी धनखड़ ने आदमपुर उपचुनाव के लिए प्रभारी और सह प्रभारी नियुक्त किए हैं। कृषि मंत्री जेपी दलाल को चुनाव प्रभारी नियुक्त किया गया है और राज्यसभा सांसद कृष्णलाल पवार और सुरेंद्र आर्य प्रदेश सचिव चुनाव सह प्रभारी बनाए गए हैं। तो वहीं संगठन का कामकाज देखने के लिए वेदपाल एडवोकेट प्रदेश महामंत्री के नियुक्त किया गया है। वहीं प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने आदमपुर उपचुनाव को लेकर कहा कि उपचुनाव को लेकर कांग्रेस पूरी तरह से तैयार है। आदमपुर उपचुनाव को लेकर सर्वे कराया जा रहा है और जो मजबूत उम्मीदवार होगा उसे ही चुनाव में उतारा जाएगा।
बिल्कुल तैयार हूँ। आदमपुर में है, कांग्रेस पार्टी का ही उम्मीदवार जीतेगा।
संपत सिंह भी है, संपत सिंह के बेटे भी हैं वहाँ, जेपी साहब भी जो आपके मित्र भी हैं, काफी तैयारियां करते नजर आ रहे हैं।
सर किसान।
2-3 ऐसे कैंडिडेट जो मतलब हम लोगों की नजर से भी नजर आ रहे हैं वहां।
आपकी अपनी नजर है, लेकिन हमारा कैंडिडेट हम जो है सर्वे करा रहे हैं, जो सबसे मजबूत कैंडिडेट होगा उसको ही देंगे। कोई भी कैंडिडेट तय नहीं हुआ है।
आदमपुर विधानसभा सीट का उपचुनाव Kuldeep Bishnoi की प्रतिष्ठा का सवाल होगा।
बिश्नोई ने भाजपा उम्मीदवार सोनाली फोगाट को हराकर यह सीट जीती थी। फिर भाजपा में शामिल होने से पहले इस्तीफा दिया, कांग्रेस छोड़ भाजपा में शामिल हो गए। इसके बाद वह चुनाव हारी। सोनाली फोगाट से भी मिले। उसके कुछ दिन बाद सोनाली का कत्ल हो गया। हालांकि बड़ा सवाल यह जरूर है कि Kuldeep Bishnoi खुद लड़ेंगे या उनका बेटा चुनाव लड़ेगा। आदमपुर विधानसभा के उपचुनाव में सोनाली फोगाट की बहन रुकेश पुनिया चुनाव लड़ सकती हैं। हाल ही में हिसार की जाट धर्मशाला में हुई सर्वखाप महापंचायत में उन्होंने इसके संकेत दिए थे। उनके पति ने इसकी पुष्टि की थी कि अभी पार्टी तय नहीं, लेकिन रुकेश चुनाव जरूर लड़ेंगे। सोनाली फोगाट की राजनीतिक विरासत उनकी बहन को ही सौंपी गई, जिस पर सोनाली की बेटी यशोधरा ने भी सहमति जताई थी। हिसार की जाट धर्मशाला में हुई सर्वखाप महापंचायत में सोनाली की बेटी यशोधरा ने अपनी मौसी रुकेश पुनिया को मां की राजनीतिक विरासत सौंपने की घोषणा की थी। यशोधरा ने कहा कि वह अभी नाबालिग हैं, उसकी मौसी रुकेश उसकी शुभचिंतक हैं, इसलिए वह अपनी मां की राजनीतिक विरासत उसे सौंपती हैं। ऐसे में सोनाली परिवार और खासकर उनकी बेटी के साथ लोगों की सहानुभूति का फायदा भी रुकेश पुनिया को मिलेगा। Bureau report.
तो लगातार उपचुनाव को लेकर आदमपुर उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है और साथ ही साथ ये घोषणा होने के बाद लगातार पार्टियां एक दूसरे पर जो है वार प्रतिवार करते हुए यहां पर देखने को मिल रही हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि Kuldeep Bishnoi की प्रतिष्ठा का चुनाव है, किस तरीके से, चूंकि 52 साल से ज्यादा भजनलाल परिवार जो है इस सीट पर कब्जा रहा है और साथ ही साथ अगर बात करें तो विधानसभा सीट पर पूर्व सीएम भजनलाल का कब्जा रहा है। वर्ष 1968 से लेकर 2022 तक इस सीट पर उन्हीं के परिवार के सदस्यों को हासिल हुई है। 1968 से लेकर 1982 तक भजनलाल आदमपुर सीट से विधायक रहे हैं। इसके बाद 1987 में उनकी पत्नी जसमा देवी बिश्नोई ने कांग्रेस की प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ा और जीत दर्ज की। 1991 में फिर चुनाव हुए और भजनलाल ने जीत दर्ज की। इसके बाद इस सीट से 2005 तक विधायक रहे। 2009 में उनकी बहू Kuldeep Bishnoi की पत्नी रेणुका बिश्नोई इस सीट से विधायक बनी। साथ ही 2014 में भजनलाल के बेटे और Kuldeep Bishnoi ने चुनाव लड़ा और जीत दर्ज की। 2019 में भी Kuldeep Bishnoi ने कांग्रेस के विधायक बने। हालांकि अब वह इस्तीफा देकर भाजपा में शामिल हो गए हैं। तो पूरा दारोमदार Kuldeep Bishnoi की प्रतिष्ठा पर चुनाव को लेकर है और ऐसे में तमाम सारी जो पार्टियां हैं वहां अपना अपना दम बिखेरती हुई दिखाई दे रही हैं। धरातल स्तर पर पूरी तरीके से तैयारी में है और साथ ही साथ आम आदमी पार्टी की भी बात करें तो आम आदमी पार्टी भी यहां से शुरुआत करने के लिए, जीत का बिगुल फूंकने के लिए तैयार है। सवाल यहां पर यह उठता है कि आखिरकार आदमपुर उपचुनाव को लेकर धरातल पर किसकी जीत होगी, किसके सर इस उपचुनाव में जीत का ताज सजेगा और किस तरीके से पार्टियां दम बिखेरती हुई नजर आ रही हैं, इस पर चर्चा करेंगे। तो हमारे साथ इस पर बातचीत करने के लिए एक खास पैनल हमारे साथ जुड़ा हुआ है, दमदार पैनल हमारे साथ जुड़ा हुआ है। मैं उनसे आपका परिचय करा देता हूं। सबसे पहले हमारे साथ हुकम सिंह भाटी, बीजेपी प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सर, आपका बहुत स्वागत है Har Khabar पर। अर्जुन सुड़ेल, इनेलो प्रवक्ता हैं, आपका भी स्वागत है सर। और जोगिंद्र मोर, कांग्रेस प्रवक्ता और कांग्रेस की तरफ से पक्ष रखते हुए नजर आएंगे, आपका भी स्वागत है सर। प्रदीप नरोला, राजनीतिक एक्सपर्ट के तौर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सर, सभी का बहुत स्वागत है Masla पर। सबसे पहले सर मैं बीजेपी प्रवक्ता हुकम सिंह भाटी साहब आपके पास आना चाहूंगा और सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा कि आपकी तरफ से जिस तरीके से जो तैयारियां तेज हैं और Kuldeep Bishnoi को लेकर जिस तरीके से आप दम बिखेर रहे हैं, तो किस तरीके से लग रहा है कि आपको आपकी तैयारियां किस तरीके से हैं? क्या कैंडिडेट पूरी तरीके से उनको ही घोषित किया जा रहा है? क्योंकि अटकलें यह भी लगाई जा रही है कि उनका बेटा भी चुनाव लड़ सकता है।
गौरव जी देखिए, सबसे पहले मैं आपकी अंतिम बात का ही जवाब दे देता हूं कि क्योंकि आज चुनाव की ये घोषणा हुई है, प्रेस विज्ञप्ति चुनाव आयोग ने ये जारी की है, इसलिए कैंडिडेट कौन होगा ये लोकतांत्रिक प्रक्रिया में किसी का भी नाम लेना, चाहे कुलदीप जी हों, उनके बेटे हों या कोई और हो, किसी का भी नाम लेना जब तक डिक्लेयर ना हो वो एक अच्छी ना कोई परंपरा है और ना भारतीय जनता पार्टी में ऐसा होता है।
जी। हम्म
लेकिन भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से इस चुनाव के लिए तैयार है, जेजेपी गठबंधन के साथ इस चुनाव के लिए लड़ने को तैयार है।
हम्म
और दूसरी बात देखिए, विपक्ष पिछले आप 2-3 चुनाव देखेंगे, बल्कि नगर निगम का चुनाव भी और टीवी चर्चाओं में आपने देखा होगा, बड़ी छाती तान कर कहते थे कि भारतीय जनता पार्टी को लोग गांवों में नहीं धंसने देंगे, पता नहीं क्या नहीं होने देंगे, चुनाव नहीं लड़ने देंगे और ये चुनाव में उतर नहीं सकते।
जी हम्म
भारतीय जनता पार्टी ने थम्बिंग मेजोरिटी के साथ जो टिकट भी दिया और चुनाव लड़ने का काम किया।
हम्म
इस चुनाव में निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी एक मेजोरिटी के साथ अपने सभी कार्यकर्ताओं, नेताओं को लेकर के इस चुनाव में उतरेगी और निश्चित तौर पर जीत दर्ज कराएगी।
हम्म
क्योंकि वैसे भी आदमपुर, अभी आपने भी ये बात बताई कि ये आदमपुर जो विधानसभा है ये बिल्कुल एक यूं समझिए कि पैतृक लेवल से और काम के हिसाब से स्वर्गीय भजनलाल जी का उस क्षेत्र में, वैसे तो उनका पूरे Haryana में ही प्रभाव रहा है, उस क्षेत्र में उनका विशेष प्रभाव रहा है, विशेष प्यार है परिवार का, और उस परंपरा को कुलदीप जी और रेणुका बिश्नोई ने बहुत कुछ आगे बढ़ाया।
हम्म जी
पूरा परिवार क्षेत्र की सेवा में हमेशा लगा रहता है। आदमपुर विधानसभा उसमें से बहुत महत्वपूर्ण विधानसभा है, इसलिए निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी और जेजेपी गठबंधन में इस सीट को हम जीत दर्ज कराएंगे और निश्चित तौर पर ये जीत होगी।
ठीक है, मैं आपके पास वापस लौटूंगा। इस बीच जोगेंद्र मोर जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं कांग्रेस का पक्ष रखने के लिए। सर, मैं आपके पास आना चाह रहा हूं और सीधा सवाल आपसे यही है कि लगातार जिस तरीके से आप उम्मीदवार को लेकर कसमकस में हैं और धरातल पर जिस तरीके से सर्वे के माध्यम से आप उम्मीदवार का चयन करेंगे, तो आपको क्या लगता है आप कहां पर खड़े हैं? क्योंकि अब तो जो Kuldeep Bishnoi थे, आपकी जो पार्टी की साख थे, वो अब बीजेपी में दाखिल हो चुके हैं।
देखिए, कुलदीप जी कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़े थे, आपके निशान को वोट आया था और आप तो देखिए इस सरकार आने के बाद चुनाव है Haryana चुनाव जो है वो आए। आज सबसे बड़ी बात है और किसान एक साल से आंदोलन में रहे हैं और आंदोलन के दौरान जो किसानों के साथ अन्याय और जुल्म जो इस सरकार ने किया है वो किसान भूला नहीं है। और जो बाकी साहब कह रहे थे वो तो गांव में घुसने की बात, तो पहली ऐसी गठबंधन की सरकार आ रही है जिसके खिलाफ गांव-गांव में प्रदर्शन हुए और गांव में घुसने पर ऐतराज हुए और कई जगह तो मुख्यमंत्री के हेलीकॉप्टर को उतरने नहीं उतरने दिया गया, डिप्टी सीएम के हेलीकॉप्टर को उतरने नहीं। तो ये जो चुनाव है, और आज देखिए, आज धान की कीमत पे और बाजरे की कीमत पे एमएसपी से लगभग 600 600 700-700 रुपए का।
ठीक है सर, मुझे आपकी आवाज थोड़ा सा क्लियर नहीं आ रही है, मैं आपके पास वापस लौटूंगा कमेंट लेने के लिए। इनेलो प्रवक्ता जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अर्जुन जी। अर्जुन जी, आप बताइए आपकी पार्टी कहां पर स्टैंड कर रही है इस समय, क्योंकि अब तो घोषणा भी हो गई है, तारीखों का ऐलान भी हो गया है।
देखिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी हमेशा से चुनाव के बीच में रहती है। पहले भी वहां पर अगर मैं बात करूं, पहले तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा Kuldeep Bishnoi जी की, जो कि उन्होंने इस्तीफा देने का काम किया, तो उनकी क्या मजबूरी थी कि उन्होंने इस्तीफा दिया। जनता अपने विकास के लिए, अपने हलके के विकास के लिए, अपने कामों के लिए नुमाइंदे को चुनती है, लेकिन कहीं ना कहीं Kuldeep Bishnoi जी ने इस्तीफा देकर उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाने का काम किया। दूसरी बात, जो आदमपुर का हलका है वो एक किसान बाहुल्य हलका है।
सर, किसकी भावनाओं का ठेस पहुंचाने का प्रयास किया?
अब पिछले
मैं सिर्फ आपसे ही पूछ रहा हूं, आप सर कांग्रेस का पक्ष रख रहे हैं?
का पक्ष नहीं रख रहा हूं, मैं इंडियन नेशनल लोकदल का पक्ष रख रहा हूं। मैं आप किस बात पे कह रहे हो कि मैं किसका पक्ष रख रहा हूं?
नहीं, Kuldeep Bishnoi जी का जिक्र जो है क्यों छोड़ा, कैसे छोड़ा, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आप कहां स्टैंड कर रहे हैं सर?
मैं वही बता रहा हूं ना।
हम्म
देखिए, जो लोग जनता नुमाइंदा, सबसे पहले तो उन्होंने इस्तीफा देने का काम किया, वो क्यों किया, क्या मजबूरी थी?
हम्म
जनता के काम करने के लिए, जनता की सेवा के लिए जनता अपनी नुमाइंदा चुनते हैं। दूसरी बात, जो आदमपुर बहुल्य किसान बहुल्य क्षेत्र है, किसानों के साथ कौन खड़ा था?
हम्म
किसानों को जो भारतीय जनता पार्टी थी वो आतंकवादी बता रही थी, पाकिस्तानी बता रही थी, चीन से उनके संबंध बता रहे थे। उसके लिए वो किसान आज उनसे सवाल करेगा कि कौन उनको आतंकवादी बता रहा था, कौन उनको पाकिस्तानी बता रहा था, और उन किसानों के लिए कौन खड़ा था? उनके लिए चौधरी अभय सिंह चौटाला जी खड़े थे।
हम्म
पूरे Haryana प्रदेश के साथ साथ पूरे देश में जो किसानों के हक में इस्तीफा देने का काम किया था वो अभय सिंह चौटाला जी ने किया था। तो इस तरह से अगर हम बात करें तो किसान हो, मजदूर हो, कोई भी वर्ग हो, वो इंडियन नेशनल लोकदल के साथ है।
हम्म
और ठीक है, मैं मानता हूं कि कभी भजनलाल जी की वो भूमि रही है, भजनलाल जी ने वहां पर काम किए थे, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह से Kuldeep Bishnoi जी ने दल बदल की राजनीति शुरू की, कभी उस पार्टी में, कभी उस पार्टी में, कभी अपनी पार्टी बना ली, आज भारतीय जनता पार्टी में चले गए, तो उस तरह से वहां के लोग, वहां की जनता उनसे नाराज है।
हम्म
जो विधायक चुना जाता है वो उनके काम करे, लेकिन कहीं ना कहीं जनता के बीच में वो आज तक नहीं आए और उनको जनता को जवाब देना पड़ेगा और जनता उनसे जवाब मांगेगी। दावे तो आपके चैनल पर बैठकर हर पार्टी करेगी, लेकिन जनता पूछेगी, जनता जवाब देगी, जनता वोट देगी। तो मैं बात कर रहा हूँ इंडियन नेशनल लोकदल की कि अभय सिंह चौटाला जी ने किसानों के हक में इस्तीफा दिया था और जो भी हमारा नुमाइंदा, हमने 6 तारीख की स्टेट कार्यकारिणी की मीटिंग रखी है, वहां पर उसके बाद चौधरी अभय सिंह चौटाला जी गांव गांव जाकर उम्मीदवार का चयन, जो वहां की जनता, जो वहां के लोग कहेंगे उसको उम्मीदवार बनाने का काम करेगी और इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी वहां पर एक बड़ी जीत के साथ जीतने का काम करेगी।
हम्म ठीक है, मैं आपके पास आ रहा हूं। प्रदीप जी भी हमारे साथ राजनीतिक एक्सपर्ट के तौर पर जुड़े हुए हैं। सर, आप क्या देख रहे हैं, मतलब धरातल पर किस तरीके से, जैसे तीनों पार्टियों की आपने बात सुनी होगी, तीनों ही दम जो है अपने अपने जो है तरीके मंसूबे अपनाकर धरातल पर पहुंच रही हैं और जनता के बीच में जा रही हैं, और ऐसे में तारीखों का ऐलान हो गया है, कहां आपका दृष्टिकोण बैठता है सटीक? सर मेरी आवाज, आपकी आवाज मुझ तक नहीं पहुंच रही है।
रूप से कही है कि जो फैसला करेगी जनता करेगी, that's all.
जी hmm हम्म
इसमें कोई दो राय नहीं कि फैसला जनता ने ही करना है। हम लोग तो सिर्फ एक अंदाजा और परिस्थितियों के हिसाब से थोड़ा बहुत अंदाजा लगा सकते हैं।
हम्म
जो काम करना है वो जनता ने करना है, नो डाउट। ये मेरे प्रवक्ता साथी हैं, जो भाई हैं, उन्होंने भी सबने ये बात मानी है।
हम्म
तो मैं आपको एक और बात बता दूं गौरव, कि आदमपुर अंदरूनी तौर से सारी पार्टी मानती है कि आदमपुर भजनलाल परिवार का गढ़ रहा और गढ़ रहा है किन्हीं भी परिस्थितियों में, चाहे वो किन्हीं भी परिस्थितियों में कोई भी कैंडिडेट खड़ा रहा हो, बहुत ज्यादातर सार्थक परिणाम उनके हक में आए हैं, नो डाउट।
जी, गढ़ रहा है जी, हम्म हम्म
लेकिन अचानक, और इतने ये भी यहाँ भी कोई निस्संदेह कोई दो राय नहीं है कि आदमपुर के विकास के लिए भी तो सरकारें किसी की भी रही हो, वहां के भजनलाल परिवार के नुमाइंदे वहां के विकास के लिए भी अपोजिशन के सीएम के पास भी जाते रहे हैं कामों के लिए। जैसे हमने Kuldeep Bishnoi को पीछे भी एक दो बार देखा, उन्होंने स्पष्ट किया कि मैं आदमपुर के काम के लिए सीएम के पास गया था।
हम्म
वो बातें चलो राजनीतिक बातें हैं, मैं उनमें बहुत ज्यादा विस्तार से नहीं पढ़ना चाहता, लेकिन हकीकत ये है कि इसमें कोई आरोप या कोई दो राय नहीं, कोई ऐसी राय नहीं कि अन्य पार्टियों के मुकाबले
तो प्रदीप जी, आप मानते हैं कि ये जो प्रतिष्ठा का चुनाव है, Kuldeep Bishnoi की प्रतिष्ठा पर साख का सवाल है, नाक का सवाल है?
मुझे नहीं लगता, ऐसा नहीं लगता।
हम्म
ठीक है, सारी पार्टियां अपना अपना दम भरती हैं, सारे अपने गणित लगाती हैं, सब अपने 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 तरीके से चुनाव लड़ती हैं, लेकिन देखिए
जी,
इस वक्त बीच में जाकर उनका इस्तीफा देना, उनके कॉन्फिडेंस को आज भी सराहा जा सकता है कि जिस तरीके से उन्होंने इस्तीफा देकर बीजेपी में शामिल हुए, और यानी कि उन्हें शायद ये भी कॉन्फिडेंस है कि मैं अगर बीजेपी से भी आऊंगा तो इस सीट को आराम से निकाल सकता हूं।
हम्म हम्म
और ये इतिहास भी रहा है, आदमपुर का ये इतिहास भी रहा है।
हम्म
ऐसा नहीं है कि एक दो ऐसी कोई बहुत बड़ी नाराजगी आदमपुर में दिखाई दे रही हो, जिसमें मेरे भाई इनेलो वाले कह रहे थे कि देख लेना इस बार जनता बहुत नाराज है। तो जनाब, जनता बेशक नाराज होगी, हो सकती है नाराज हो, आपको अंदरूनी हालात पता हो, लेकिन जनता आपसे कितनी खुश है इसका अंदाजा भी आपकी परिस्थितियों से लगाया जा सकता है।
हम्म
तो ये बात ठीक है कि चुनाव जनता ही तय करती है, जनता ने ही तय करना है और जनता ही नुमाइंदा चुनती है।
हम्म
लेकिन जहां तक मेरे
जी जी
विचार का और मैं अपना प्रेडिक्शन लगाऊं तो आज भी मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा कठिनाई होगी Kuldeep Bishnoi को इस चुनाव में को निकालने में।
ठीक है, चुनाव को निकालने में मतलब आपका पॉइंट ये है कि यहां पर जीत उनके हक में जाएगा, मतलब जो नतीजा आएगा जनता जनार्दन का वो उनके पक्ष में जाता हुआ दिखाई देगा।
देखिए, मैं परिस्थितियों की बात कर रहा हूँ, फैसला जनता ने करना है, फैसला जनता ने करना है,
नहीं, परिस्थितियों के अकॉर्डिंग। बिल्कुल
आपने बोला कि सर, आपने बोला
जनता ही सर्वोपरि है, जनता
ठीक
कि इस्तीफा
ने ही
है, ठीक है, ठीक है।
फहराया जाएगा, इस्तीफा किस लिए फहराया जाएगा
फैसला देना है। लेकिन मैं आप तक की परिस्थितियों की बात कर रहा हूँ।
अर्जुन जी कुछ कह रहे हैं, अर्जुन जी कुछ कह रहे हैं, अर्जुन जी बोलिए। जी जी बोलिए
सर?
अर्जुन जी, मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक? ठीक है, जोगिंद्र जी के पास आऊंगा। जोगिंद्र जी, आप कुछ बोल रहे थे और जिस तरीके से अभी आपने सुना कि राजनीतिक एक्सपर्ट के तौर पर उनको क्या लगता है, उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू अपना।
देखिए, उनका अपना मत है, अपना वो सोच है।
हम्म
जो परिस्थितियां हैं आज भारतीय जनता पार्टी और जजपा गठबंधन की जो सरकार है उससे हर वर्ग नाराज है। इतिहास है, इतिहास रहा है।
हम्म
चौधरी भजनलाल की राजनीति में और कुलदीप की राजनीति में बहुत अंतर है। आज Kuldeep Bishnoi जी वही Kuldeep Bishnoi है जिसको भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ईडी ने नोटिस दे रखे, लेकिन जैसे वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए, सारी की सारी जांचें जो बंद हो गई हैं, बाप बेटा दोनों को मतलब भव्य को और उनको दोनों को नोटिस जारी हो रखे थे, सारी संपत्तियां सील हो रखी थी, वो आज कहाँ है, सारे के सारे मुद्दे कौन है, वो सभी सवालात जो है वहां पे खड़े होंगे। और आप आज देखिए प्रभारी किनको बनाया गया है, जेपी दलाल को बनाया गया है, बल्कि वहां के सांसद जो है बृजेंद्र सिंह है।
हम्म
इसका मतलब हिसार और जो है कि आपको दिखाई वहां क्या दे रहे समीकरण। तो आप देखिए भजनलाल परिवार के खास खास जो उनके बेटे थे प्रदीप बेनीवाल हैं, उन्होंने सैकड़ों समर्थकों के साथ जो है इसको Kuldeep Bishnoi को छोड़कर कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन किया है। तो वहां पे संकेत जिस तरीके से रोजाना सैकड़ों सैकड़ों लोग जो है कांग्रेस पार्टी को आदमपुर में ज्वाइन कर रहे हैं। और आदमपुर में कई स्कूलों में आप देखिए जहाँ स्कूलों के बाहर प्रदर्शन हो रहे हैं, आदमपुर के कई गांवों में जो बच्चियां थी वो प्रदर्शन कर रही थी। और मंडी, आदमपुर मंडी की बात करें, अगर आड़तियों की हड़ताल को तुड़वाने का काम किया है, खुलवाने का काम किया है, तो आदरणीय चौधरी Bhupinder Hooda जी के आग्रह पर आड़तियों ने जो है अपनी हड़ताल है जो खत्म की है, ये कहकर कि जो आड़तियों की हड़ताल है ना वो किसान के पक्ष में है, ना वो आड़तियों के पक्ष में है और ना ही मजदूरों के पक्ष में है।
हम्म
तो आज जो जितना भी जो सारा का सारा वर्ग है वो सब के सब जो है वो भारतीय जनता पार्टी और जजपा की गठबंधन की सरकार से नाराज है। और बेरोजगारी में ये प्रदेश नंबर 1 हो गया है। इन्होंने 5100 रुपए पेंशन की बात की थी, बल्कि पेंशन 5100 देना तो दूर की बात है, पेंशन काटने का काम किया है। इन्होंने बेरोजगारी भत्ता देने, 9000 बेरोजगारी भत्ता देने की बात कही थी, लेकिन आप देखिए कि बेरोजगारी भत्ता तो दूर, रोजगार नहीं दिए गए।
हम्म
आज किसान को MSP जो बाजरा है वो 2360 जाना चाहिए था और 2050 धान जाना, वो भी 600-700 रुपये MSP से कम जा रहा है और किसान को नुकसान हो रहा है। जो बरसात के दिनों में पानी भरने से किसानों को नुकसान हुआ था, तो इनके पोर्टल पर 40,000 लोगों ने जो है दर्ज किए थे, जिसमें से जो कंपनियां हैं उन्होंने 29,000 किसानों के जो क्लेम को है वो रद्द कर दिया है।
हुकुम सिंह जी,
तो किसानों के ना कोई स्पेशल गिरदावरी हुई है, हर वर्ग बुरी तरह से नाराज है पूरे के पूरे उसमें। और पिछला जो इतिहास रहा है इस पार्टी का, एक ही सरकार आने के बाद ये गठबंधन की सरकार के टाइम पे दो उपचुनाव हुए, बड़ौदा और ऐलनाबाद का चुनाव, और दोनों के दोनों उपचुनाव जो है वो गठबंधन आ रहा है। और ये कांग्रेस की सरकार, कांग्रेस पार्टी की सीट है और हाथ के निशान पे चुनाव आया था, जनता जान चुकी है, अवसरवादिता को पहचान चुकी है। तो इसलिए इन सारे मुद्दों के साथ कांग्रेस अच्छे कैंडिडेट का, जैसे हमारे नेता प्रतिपक्ष ने कहा है, हम सर्वे करवा रहे हैं, हम सर्वे करवा कर वहां पर अच्छा कैंडिडेट देंगे और कांग्रेस वहां पर विजित होगी। आप
लेकिन सर्वे पर तो सर सवाल उठ रहे हैं लगातार, कांग्रेस पर भी सवाल उठ रहे हैं, कांग्रेस अपना कुनबा नहीं संभाल पा रही है तो किस तरीके से कैंडिडेट उतारेगी।
कहीं कोई दिक्कत नहीं है, सिवाय मीडिया में बातों के। आप देखिए 195 के डेलीगेट युवा पापी इकट्ठे हुए थे, वहां पर जो है श्रुति चौधरी गई हुई थी, जहाँ कुमारी शैलजा जी थे, और सभी ने एक प्रस्ताव से पास किया कि जो भी जिला अध्यक्ष बनेंगे या जो भी पदाधिकारी बनेंगे या वोट डालने के डेलीगेट्स के नाम भेजे जाएंगे, वो आदरणीय सोनिया गांधी जी को अधिकृत किया जाता है। और एक लाइन के प्रस्ताव पर कुमारी शैलजा जी ने दस्तखत किए और वहां पर श्रुति चौधरी भी थे और नेता प्रतिपक्ष भी थे और सारे के सारे विधायक। तो इसलिए कहीं भी कांग्रेस में किसी भी प्रकार से, हाँ राजनीति में महत्वाकांक्षाएं होती है, राजनीति में अपनी इच्छाएं होती है, अपनी इच्छाओं के लिए पद पाने के लिए कौन अपनी बात नहीं करता है, लेकिन कांग्रेस में किसी प्रकार का भी ये गुटबाजी के आरोप तो बड़ौदा उपचुनाव में भी लगा रहे थे आप, बड़ौदा उपचुनाव के इसमें भी तो यही स्थिति थी।
हुकम सिंह जी,
तो बड़ौदा उपचुनाव हमने जीत कर दिखाया है और ऐलनाबाद की जो सीट थी वो अभय सिंह जी ने खाली की थी, इसलिए वहां पर ऐलनाबाद है। तो यहाँ पे दोनों के दोनों जो उपचुनाव है।
ठीक है, हुकम सिंह जी से मैं रिएक्शन लेता हूं। हुकम सिंह जी, लगातार जो है अब आपकी पार्टी में अगर आ जाते हैं तो ईडी के जो मामले हैं उसे दबा दिया जाता है, किसान किस तरीके से परेशान है, लगातार आरोप लगाते हुए सामने आपने देखा, किस तरीके से रिएक्शन है सर आपका? जो धरातल पर जनता तो सवाल जो है करेगी।
गौरव जी, मैं इनका पूरा वक्तव्य तो नहीं सुन पाया, बहुत थोड़ा सा बीच में से सुना, इनकी आवाज ही तो ठीक से नहीं आ रही, लेकिन आपने जो सवाल रखा है मैं उस पर भी आता हूँ। मैं सबसे पहले अपने जो इनेलो के कार्यकर्ता अर्जुन जी, उनको उनकी बात का जवाब देता हूँ। प्रदीप जी बात रख रहे थे, उन्होंने बीच में काट दिया और उन्होंने कहा कि इस्तीफा क्यों दिया अगर चुनाव लड़ना था। तो मैं INLD से ये पूछता हूं कि उन्होंने सिरसा की सीट पर पिछली बार चुनाव हुआ था, तो अभय सिंह चौटाला जी ने क्यों तो इस्तीफा दिया और क्यों चुनाव लड़ा? उन्होंने इस्तीफा दिया। सुन लो, ये बीच में मत बोला करो भाई अर्जुन जी, सुनिए, आप डिबेट में रहते हैं लगातार और आप समझ नहीं पाए डिबेट को फ्लो को। हमने एक शब्द बीच में किसी का नहीं बोला, सुन लीजिए।
उन्होंने इस्तीफा इस बात पर दिया कि मैं किसानों के हक में हूं, और किसान आंदोलन जैसे चल रहा था वो वैसे ही चल रहा था।
हम्म
वो तो जो आंदोलन है उसको माननीय मोदी जी ने किसानों के हक में, जनता के हक में उसको जो कानून पास किए थे उनको विड्रॉ किया। अभय चौटाला का क्या योगदान, लेकिन फिर चुनाव लड़े, करोड़ों रुपए प्रदेश के इन्होंने डुबा दिए, कितना नुकसान कराया, और फिर दूसरों पर सवाल कर रहे हैं। ये कैसी राजनीति है, जरा अंदर झांकने की आवश्यकता है। और ये किसानों की बात कर रहे थे, Haryana प्रदेश में और पूरे देश में किसानों को चाहे किसान सम्मान निधि हो, चाहे उनका कंपनसेशन हो, चाहे कृषि बीमा की बात हो, या खराबे का जो पैसा है, वो भारतीय जनता पार्टी के समय पिछले 5 साल में सबसे ज्यादा दिया गया।
हम्म हम्म जी
कभी INLD तो सत्ता में रही एक बार दो बार, इन्होंने कभी किसानों को झांक के नहीं देखा। कांग्रेस ने जो मुआवजा देते थे 1 रुपए 5 रुपए के ये चेक किसान को थमाते थे, ये इनका इतिहास कहता है।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी ने सबसे ज्यादा जो उसका पैसा दिया, और जेजेपी गठबंधन में भी यही पॉलिसी है। अभी भी बारिश हुई है, विशेष गिरदावली के तुरंत आदेश दिए।
हम्म हम्म
दूसरी बात मैं कहता हूं, अभी प्रदीप जी ने जो बात जी प्रदीप जी ने जो बात कही थी वो बिल्कुल एक इसमें बिल्कुल सटीक है कि देखिए, उस परिवार ने पूरे क्षेत्र के लिए अपना सर्वस्व लुटाया है और कहीं कोई विरोध का स्वर नहीं है।
आ रहा हूं अर्जुन जी, मैं आपके पास आ रहा हूं। जी जी बोलिए। हम्म हम्म
जो देखिए, क्योंकि Kuldeep Bishnoi जी को कांग्रेस पार्टी में सम्मान नहीं दिया जा रहा था, और Kuldeep Bishnoi नहीं, बहुत सारे नेता हैं। मैं अजय यादव की बात करता हूं, करण चौधरी की बात करता हूं, और हुड्डा साहब अपनी एक अलग कांग्रेस चला रहे हैं, किरण चौधरी अपनी एक कांग्रेस अलग चला रहे हैं, अजय यादव अपनी कांग्रेस अलग चला रहे हैं।
हम्म
मुझे नहीं पता हमारे जो जोगिंदर साथी हैं ये कौन सी कांग्रेस से हैं ये भी नहीं पता।
ठीक है,
दूसरी बात, इन्होंने कहा
कौन सी कांग्रेस से है ये नहीं पता। ठीक है हुकुम सिंह जी, मैं इसका रिएक्शन लूंगा, लेकिन वक्त छोटे से ब्रेक का है।
एक।
ब्रेक के बाद जो है अर्जुन जी आपके पास आ रहा हूं, जोगेंद्र जी आपके पास आ रहा हूं, छोटा सा ब्रेक।
मेरे जैसा कोई दूसरा,
ये चुलबुलापन जिसकी हर बात में घुल जाए, जिंदगी में रंग भर दे।
मेरे जैसे मेरी अपनी पताका।
पताका चाय, गजब का स्वाद।
देखें कौन नया खिलाड़ी आया है। समझा देते हैं, प्यार से समझाएंगे।
ये तो अपनी जुबान है।
जुबान एक हो तो दिल भी एक होने चाहिए। विमल बोलो जुबान केसरी।
अगर आप पत्रकारिता के क्षेत्र में करियर बनाना चाहते हैं तो हम सिखाएंगे आपको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हर गुण। जल्दी करें, Sadhana academy for media studies में एडमिशन शुरू हो चुके हैं, सिर्फ कुछ ही सीटें बची हैं, तो देरी बिल्कुल ना कीजिए। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9999131700, 9999131800, या फिर आप हमारी वेबसाइट www.sadhanamedia.com पर विजिट कर सकते हैं। आप हमें noida.sams@gmail.com पर ईमेल भी कर सकते हैं। 100% जॉब प्लेसमेंट की गारंटी। आज ही संपर्क करें।
अपनाएं आयुर्वेदिक रूप मंत्रा। इसमें है क्यूकम्बर के प्योर एक्सट्रैक्ट्स जो नेचुरली चेहरे को मॉइस्चराइज रखे ताकि पिंपल्स और डेड स्किन जैसी प्रॉब्लम से मिले रिलीफ। रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वॉश, ये कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयुर्वेदिक औषधि है।
अरे रंगों का उमंगों का जज्बा कहाँ रुकता है, मन साफ है तेरा अंदर तो बाहर दिखता है। जो अच्छा हो तो सच्चा हो, वही तो दिखता है।
हम निरमा एडवांस हैं, मन की तरह कपड़े भी साफ रखते हैं। निरमा एडवांस।
मेरे जैसा कोई दूसरा।
चुलबुलापन जिसकी हर बात में घुल जाए, जिंदगी में रंग भर दे।
मेरे जैसी मेरी अपनी पताका।
पताका चाय, गजब का स्वाद। देखें कौन नया खिलाड़ी आया है। समझा देते हैं, प्यार से समझाएंगे। ये तो अपनी जुबान है।
जुबान एक हो तो दिल भी एक होने चाहिए। विमल बोलो जुबान केसरी।
पंजाब है जसप्रीत का ठिकाना, मुंबई है आदर्श का आशियाना, केरल का गोविंदन निवासी, कोलकाता में जन्म है काशी। हर हिंदुस्तानी की शान, ARB bearing जोड़े सारा हिंदुस्तान।
Hey Mom! Hey, look, I can download a song really fast. I can make dosas faster. Must be joking. Bus 3 easy steps. Mix with water, spread batter, fry. गाना डाउनलोड हुआ? नहीं, पर तब तक मैं इडली बनाती हूँ।
हमने बना।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका और घमासान जो है चर्चा यहां पर चल रही है Masla में, और साथ ही साथ अभी ब्रेक से पहले हुकम सिंह भाटी कह रहे थे लगातार जो है अभय सिंह चौटाला ने किस तरीके से और क्यों किसानों के हित में जो है उन्होंने अपनी सीट बलिदान की, क्या फायदा निकला, इसका सीधा जवाब लेंगे अर्जुन जी से। अर्जुन जी कुछ कहना चाह रहे थे ब्रेक से पहले, अर्जुन जी, आपने सुना हुकम सिंह जी भाटी जो है किस तरीके से आपसे कह रहे थे कि क्या कुछ जो है, क्यों जो है उन्होंने अपनी सीट गंवाई और कैसे पैसा जो है बर्बाद किया। लेकिन सवाल सर आपसे यही है कि जो जितने आरोप लग रहे हैं वो कितने सही हैं? क्योंकि सर एक बात है ना कि जो मैं हमेशा कहता हूं कि किसान रोटी कमाने में बिजी है, जो फुर्सत नहीं है इन तीनों को, क्योंकि किसान रोटी उगाने में, गरीब रोटी कमाने में और राजनीतिक पार्टियां सिर्फ रोटियां सेकने में लगी हुई हैं।
देखिए, राजनीति की जो आप बात कर रहे हो, राजनीति रोटियां सेकने की, वो आपको भी पता है और पूरे देश को पता है कि किसने राजनीतिक रोटियां सेकने का काम किया।
हम्म
जब पूरे देश में किसान आंदोलन चल रहा था, जब एक काले कानून जब मोदी जी लेकर आए थे, जब हमारे भाटी साहब जो बोल रहे हैं उन्होंने भी कहा था कि बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक है, लेकिन जब वो कानून वापस हुए तब भाटी साहब ने फिर बोला कि बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक है।
हम्म
लेकिन जब पूरा देश आंदोलन कर रहा था, पूरे देश का किसान दिल्ली के बॉर्डरों पर बैठा था एक साल से, और किसानों ने मांग करी कि जो भी आदमी कोई इस्तीफा देगा, कोई विधायक इस्तीफा देगा, वो हमारा है।
हम्म
तो सबसे पहले पूरे देश में जहां पर कोई चपड़ासी से भी इस्तीफा देने का काम नहीं करता, अभय सिंह चौटाला जी ने इस्तीफा देने का काम किया। और वो चुनाव इसलिए हुआ था, वो चुनाव Kuldeep Bishnoi के इस्तीफा देने से जो आज चुनाव हो रहा है वो किसानों के हक में नहीं था, वो सिर्फ और सिर्फ जो पूरे देश का किसान था उसके लिए अभय सिंह चौटाला काम किया। भाटी साहब को बता देना चाहता हूँ वो चुनाव तब हुआ था। दूसरी बात, Kuldeep Bishnoi जी का आज इतनी पैठ अगर आदमपुर में है, उसके परिवार की इतनी पैठ आदमपुर में है, तो आपने एक वीडियो देखा होगा और भाटी साहब ने देखा होगा, मोर साहब ने देखा, जितने साथी बैठे सबने देखा होगा।
जी,
Kuldeep Bishnoi जी एक वीडियो में बोल रहे हैं, हाथ जोड़कर वो कह रहे हैं कि मेरे परिवार का वास्ता देकर, परिवार का वास्ता देकर बोल रहे हैं कि मेरा साथ दो, हाथ जोड़कर Kuldeep Bishnoi जी बोल रहे हैं।
अरे चीज बंद कर देना, मच्छर आ।
एक वीडियो में अगर कहते हो मैं आपको भेज दूंगा, उसमें Kuldeep Bishnoi जी आदमपुर के बीच में जाकर ये बोल रहे हैं कि हाथ जोड़कर कि मेरे परिवार का वास्ता है कि मेरा साथ दो।
हम्म
अगर इतना काम किया होता, इतना वो किया होता सब कुछ, तो आज परिवार का वास्ता देना ना पड़ता। ठीक है, मैं भी मानता हूँ, सभी मानते हैं कि भजन लाल की पृष्ठभूमि रही है, वहां पर काम किया, लेकिन जब से आए हैं, जब से उन्होंने दल बदला है, जब से अपनी पार्टी बनाई, भारतीय जनता पार्टी के हाथों में खेलने का काम किया, तो तब से वहां की जनता बिल्कुल रुष्ट है, किसान वहां का बिल्कुल रुष्ट है। और देखना, मैं कह रहा हूं कि अभय सिंह चौटाला जी ने सिर्फ और सिर्फ किसानों के लिए इस्तीफा दिया था और उसका किसान कर चुकाने का काम करेंगे वहां पर। तो इस तरह से, और हमारा राजनीतिक विश्लेषण जी कह रहे थे कि इस्तीफे को सराहा जा रहा है, इस्तीफे को सराहा किस लिए जा रहा है मुझे ये समझ नहीं आ रहा है। इस्तीफा क्यों दिया?
Chunav क्यों लड़ा? Chunav जनता के लिए लड़ता है, नुमाइंदा जनता की काम करता है, जनता की सेवा के लिए चुनाव लड़ता है। इस्तीफा मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही कि किस लिए फैलाया जा रहा है। तो इस तरह से मैं अगर बात करूं तो ये बिल्कुल सरासर गलत था, जनता वहां की बिल्कुल नाराज है। और जो भी कांग्रेस की अगर मैं बात करूं, कांग्रेस तो अपनी लड़ाई लड़ रही है, कांग्रेस जनता की लड़ाई नहीं लड़ रही है। कांग्रेस को जनता को विपक्ष में दिया था कि विपक्ष के राजनीति करे, विपक्ष के काम करे, लेकिन आज जो विपक्ष का काम कर रहे हैं वो चौधरी अभय सिंह चौटाला जी कर रहे हैं, चाहे वो विधानसभा के अंदर हो चाहे विधानसभा के बाहर मुद्दे उठाने का काम हो। कांग्रेस की लड़ाई आपस की लड़ाई, अपनी लड़ाई है। तो ये कोई कुछ नहीं कर रहा है जनता के लिए, सिर्फ और सिर्फ इंडियन नेशनल लोकदल। वैसे आपने पीछे अभी थोड़े दिन पहले हमने इलाहाबाद में, सॉरी फतेहाबाद में रैली करने का काम किया, आपने देखा Haryana प्रदेश की जनता लाखों लाखों संख्या वहां पहुंच करके चौधरी अभय सिंह का, चौधरी चौटाला साहब का साथ देने का काम किया था। तो इस तरह से मैं बात कर रहा हूँ कि वहां पर इंडियन नेशनल लोकदल एक तरफा जीत दर्ज करेगी।
किसानों के दौरान जो है, किसान आंदोलन के दौरान अभय सिंह चौटाला जी की मैंने भी कई रैलियां जो है कवर की हैं इलाहाबाद में, सिरसा में, इलाहाबाद में। लेकिन जब उन्होंने जिस तरीके से अपना इस्तीफा दिया था उसको कहीं ना कहीं किसानों के हित में था, और आप कह रहे हैं जनता से जनता को सुपुर्द करने की, तो अगर सियासत करनी है तो ईमानदारी से करो और जो जिम्मेदारी जनता ने सौंपी है उसको जिम्मेवारी से करो।
सर मैं कह रहा हूँ पूरे देश में कोई इस्तीफा देकर दिखाए, पूरे देश का किसान बैठा था, मजदूर बैठा था वहां पर, पूरा देश।
Joginder ji, over to you.
सुनिए सुनिए Sir, Abhay Singh Chautala जी ने पूरे देश के किसान
Ji ji ji.
अर्जुन जी चुप होंगे जब मैं स्टार्ट करूंगा।
अपनी राजनीति के लिए इस्तीफा दिया था, खुद की राजनीति के लिए। अभय सिंह चौटाला जी ने देश के किसानों के लिए, देश के मजदूरों के लिए इस्तीफा दिया था, ना कि अपनी खुद की राजनीति चमकाने के लिए इस्तीफा नहीं दिया था। आज जो इस्तीफा दिया था Kuldeep Bishnoi जी ने, तभी वो दोबारा चुनाव हो रहा है।
ठीक है जोगिंद्र जी।
देखिए, ये जो पूरा जजपा इनेलो से भी निकली है और हमेशा से ये बीजेपी के सहयोगी रहे, पहले भी इनेलो के साथ बीजेपी की सरकार रही है। और आप देखेंगे कि जो अर्जुन जी कह रहे ना, हमने लड़ाई लड़ी, अगर आप सबको ध्यान होगा तो अविश्वास प्रस्ताव लेके आई थी कांग्रेस, और चौधरी अभय सिंह चौटाला
नहीं, वो तो कह रहे हैं कि आप आपसी लड़ाई है, आपकी खुद की लड़ाई है।
आपसी लड़ाई का अविश्वास प्रस्ताव के लिए जो हम सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लेके आए थे वो आपसी लड़ाई थी।
आपके खुद के विधायक नहीं थे उसमें।
उसमें आपसी लड़ाई क्या थी? अविश्वास प्रस्ताव लेके आए हम सरकार के खिलाफ, और अभय सिंह जी ने तो इस्तीफा देकर एक वोट घटाने का काम किया।
अर्जुन जी का वॉल्यूम। जी जी।
तो अभय सिंह चौटाला ने तो एक वोट जो थी वो विधानसभा में कम कर दी, और तो इसलिए, और आप देखेंगे, आप भी राज्यसभा में भी देखेंगे कि इनका तीनों का गठजोड़ था, और वही अभय सिंह चौटाला है जो जजपा को गालियां दे रहे थे, जजपा के बारे में ये कह रहे थे, भ्रष्टाचार कर रहे थे, और ये कह रहे थे कि इन्होंने तो विनोद शर्मा की जेब में हाथ।
लेकिन ये कहने के बावजूद ये बिके हुए हैं, मैं साबित कर सकता हूँ कि पैसे ले रखे हैं, उसके बावजूद उसी कैंडिडेट को वोट किया।
तो ये जनता जान चुकी है और इसमें कभी भी मतलब ये हो सकता है कि इनेलो कभी भी भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जा सकती है। इसलिए जजपा और भाजपा गठबंधन की जो सरकार है, उस सरकार का जो रवैया है वो देखिए कि हर मोर्चे पे आप ये तो देखिए कि आज 3,24,000 करोड़ रुपए का कर्ज जो है इस स्टेट पर इस सरकार ने चढ़ा दिया है। और आप पिछले 8 साल में देखेंगे या तो कोई बड़ा संस्थान इस प्रदेश में ये लाए हो, कोई बड़ा उद्योग इस प्रदेश में आया हो, कोई बिजली का प्लांट बड़ा इस प्रदेश में लगा हो। इन्होंने 24 घंटे बिजली देने की बात की थी। इन्होंने किस वर्ग के लिए ऐसा कोई काम किया है कि जिससे भी आप वोट मांगेंगे?
हम्म
और कृष्ण जो परिवार का की बात कर रहे हैं, वो आपने लोकसभा के चुनाव में देख लिया होगा। जब हमारी पार्टी की, कांग्रेस पार्टी की चुनाव से टिकट से भव्य बिश्नोई चुनाव लड़ रहे थे, तो आदमपुर से भव्य बिश्नोई चुनाव आ रहे थे लोकसभा में। तो वह परिवार जो परिवार की बात कर रहे हैं, वो परिवार तो वही था। तो इसलिए कांग्रेस पार्टी के हाथ के निशान के चुनाव पे जो Kuldeep Bishnoi जीत के आए थे, और जो आप जो त्याग पत्र दिया है वो सबको दिखाई दे रहा है कि ईडी के दबाव में दिया है। 200-200 करोड़ रुपए का जिन लोगों को नोटिस जा रखा था, आज वो जांचें जो Kuldeep Bishnoi की संपत्ति के खिलाफ थी, वो जांचें कहाँ है?
हम्म
जिस जो लोग जो मतलब उसको परिवार को पूरा भ्रष्टाचारी बताते थे, तो Kuldeep Bishnoi ये कहते थे कि भारतीय जनता पार्टी ने मेरी पीठ में खंजर घोंपा है, इनसे दगाबाज पार्टी कोई नहीं है, धोखेबाज पार्टी कोई नहीं है। आज उसी भारतीय जनता पार्टी में जाकर वो Kuldeep Bishnoi पाक साफ हो गए।
हम्म
आज Kuldeep Bishnoi भारतीय जनता पार्टी में जाकर वो पार्टी धोखेबाज नहीं रही, आज उस पार्टी ने खंजर नहीं घोंपा है।
हम्म
तो और रही और जो बाकी जीरो बात करे थे, इनकी बात का भी जवाब दे देना चाहता हूँ।
हम्म
चौधरी वीरेंद्र सिंह जी क्या कहते हैं, राव इंद्रजीत की कितनी बातें आती हैं, रणधीर कापड़ीवास ने किसको जयचंद कहा, तो इनकी पार्टी में अरविंद शर्मा ने किसको ये कहा कि बिल्कुल रोहतक के अंदर ये अमृत योजना के 350 करोड़ रुपए डकारने का काम किया गया है। और इनके सांसद ने ये आरोप लगाया इस सरकार के ऊपर कि ये जो सरकार है ये सबूत खाने में और सबूत मिटाने में अब तक की जितनी भी Haryana की सरकारें आई है उनमें सबसे माहिर है, ये इनके सांसद ने कहा है। दूसरों के ऊपर आरोप लगा देते हैं। अनिल विज की और मुख्यमंत्री की क्या खींचातानी है। पहली बार ऐसा हुआ है कि जिसमें गृह मंत्रालय अनिल विज के पास है लेकिन सीआईडी मुख्यमंत्री के पास है। तो आप देखिए कि कहाँ विश्वास है। या मैं भी गिना दूं कि यहाँ भी किसी प्रकार की कितनी जो चीजें हैं। और आज देखिए, और हम ये कह रहे हैं कि किसी वर्ग को आप ये तो बताइए कि आज कौन सा वर्ग जो भारतीय जनता पार्टी और जजपा गठबंधन की जो सरकार है इससे संतुष्ट है, कौन से वर्ग को?
जी हम्म
आज पहली बार जो छोटी छोटी बच्चियां हैं वो इनके खिलाफ प्रदर्शन कर रही हैं। 4,000 5,000 से ज्यादा स्कूल बंद करने का इन्होंने मर्जर के नाम पर जो है बंद काम करने का काम किया है, शिक्षा से वंचित करने का काम जो किया है इन्होंने किया है। तो ऐसा कौन सा है, कितने ज्वलंत मुद्दे हैं जो इस सरकार के खिलाफ, इस गठबंधन की सरकार के खिलाफ वहां पे उछलेंगे और वो जनताएं सारी की सारी जो होंगी उनका जवाब किसी के पास नहीं है और जनता अपने आप को ठगासा महसूस कर रही है। जनता ने Kuldeep Bishnoi को इसलिए थोड़ा चुन के भेजा था कि वो अपने निजी स्वार्थ के लिए मतलब जो है त्याग पत्र देंगे और आदमपुर को जनता को उपचुनाव में धकेल देंगे।
ठीक है, ठीक है, इसका रिएक्शन लूंगा मैं भाटी साहब से, लेकिन प्रदीप जी, आपको क्या लगता है, तमाम सारी पार्टियां जो हैं आपके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो क्या जिस तरीके से जो धरातल पर मुद्दे हैं, ज्वलंत मुद्दे हैं, उनका प्रभाव जो है यहां पर देखने को मिलेगा, या जिस तरीके से पार्टियां धरातल पर जनता के समक्ष जाएंगी वोट लेने के लिए, तब जो है जनता किस तरीके से यहां पर अपना जनादेश देती हुई नजर आएगी?
देखिए, निस्संदेह जो ज्वलंत मुद्दे होते हैं उनका विधानसभा चुनाव में प्रदेश के मुद्दों का बिल्कुल असर होता है, देश के प्रदेश के मुद्दों का असर होता है और नो डाउट।
हम्म हम्म
लेकिन फर्क ये पड़ता है कि हमने पिछले कुछ चुनावों में देखा कि विपक्षी दल कितने बेहतर तरीके से उन मुद्दों को भुना सकते हैं।
हम्म
जब भी मुद्दे भुनाने की बात आती है तो विपक्षी दल कहीं ना कहीं पीछे के परिणाम देखें हमने देश में भी प्रदेश में भी, कहीं ना कहीं वो उस चीज से वंचित रह जाते हैं, उन मुद्दों को चुनाव में भुना नहीं पाते।
हम्म
देखिए, मैं अभी अभी आपको बता दूं कि अभी एक लोकसभा चुनाव का उदाहरण दे रहे थे मेरे साथी, वो कह रहे थे कि क्या हुआ हिसार के लोकसभा चुनाव में, हमने भव्य बिश्नोई को खड़ा किया और नतीजे आपके सामने हैं।
हम्म
तो निसंदेह वो नतीजा आपके पक्ष में, आप यूं क्यों नहीं साथ साथ एक चीज और जोड़ लीजिए कि भव्य बिश्नोई कांग्रेस की पार्टी, कांग्रेस से खड़े हुए थे और बीजेपी ने मात दी।
हम्म
आज Kuldeep Bishnoi बीजेपी में है, आज Kuldeep Bishnoi बीजेपी में है।
जोगेंद्र जी, जोगेंद्र जी कुछ कह रहे हैं।
देखिए, मैं आपको बताऊं, बीजेपी ने पिछले कुछ सालों से राजनीति करने का एक तरीका बदल दिया है अपना।
हम्म हम्म
उनको ये होता है कि आप जीतने वाले कैंडिडेट लाओ, एक्सपोर्ट करो, चाहे कहीं से भी लाओ, चाहे अपनी कैडर की का गर्दन काट दो आप, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म
अपना अपना उनका जो कैडर है, जो अपना उनका कार्यकर्ता है, वो कहीं ना कहीं मन महसूस के कहीं भी साइड में खड़ा हो जाए, लेकिन बीजेपी को ऐसा कैंडिडेट चाहिए जो सीट को निकाल सके। और मुझे लगता है कि पिछले कुछ सालों में बीजेपी ने जो ये तरीका अपनाया है, नहीं तो आज आप 2-10 साल से पहले से देख लीजिए, Haryana में बीजेपी सिर्फ गठबंधन में ही सरकार बनाती रही, गठबंधन की चंद सीटों पे ही लड़ती रही।
हम्म
कहां कहां थी बीजेपी? इनेलो के साथ गठबंधन में बीजेपी ने हमेशा साथ दिया और वो कितनी सीटें मिला करती थी कि वही 10-12, एक रिकॉर्ड था कि 12 सीट जीती।
जी हम्म
तो अब बीजेपी ने अपना स्टाइल बदल दिया है। बीजेपी ने अब चाहे वो उसे ये प्रकरण कैसे भी किसी भी दल का कोई भी कैंडिडेट जो उस पर्टिकुलर विधानसभा में महत्व रखता हो, चाहे उसे उसके पीछे अपने कार्यकर्ता का गला घोटना पड़े।
हम्म
तो बीजेपी ने इस तरह का राजनीति का स्टाइल बदल दिया अपना। और मेरे ख्याल से देखिए, एथिकली नैतिकता के आधार पर ये राजनीति की विचारधारा अच्छी नहीं है, लेकिन अगर उसके परिणाम बेहतर निकलते हैं, अगर पार्टी सत्ता में आती है और परिणाम अच्छे लेती है, तो राजनीतिक दृष्टि से बुरा भी नहीं है। तो मेरा मानना ये है कि जो ये जिस तरह से अब मेरे एक इनेलो वाले मित्र कह रहे थे कि अब जनता बहुत ही दुखी है, जनता बहुत उनसे नाराज है, तो बंधु अगर आपके अंदर इतनी ही सूंघने की शक्ति है कि जनता किससे कितनी नाराज है, तो आप अपनी बार पे कहाँ गए थे?
जी
कुछ आप भी सूंघ लिया, अपने लिए भी सूंघ लेते तो बहुत अच्छे परिणाम और बहुत बेहतर परिणाम होते।
अर्जुन जी,
लोगों के साथ है, हम जनता के साथ है। आप कह रहे हो अपने बारे में सोचते, हमने सोचा है, हम लोगों के साथ खड़े हैं, Haryana प्रदेश की जनता के साथ खड़े हैं। प्रदीप जी, मैं आपको बता दूं कि हम प्रदेश की जनता के साथ खड़े हैं हमेशा, हर टाइम। जब भी जनता ने ये बोला कि इस्तीफा देना है, हमने इस्तीफा दिया है। हम हमेशा से जनता के बीच रहते थे। जब हमारी सरकार थी, खुला दरबार लगता था जनता के बीच में जाकर, जो डिमांड गांव में होती थी उस डिमांड को पूरा करने का काम करते थे। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है प्रदीप जी, क्या कह रहे हैं प्रदीप जी, आपकी आवाज नहीं आ।
प्रदीप जी आपकी आवाज अभी तक नहीं। जी जी, अब वॉल्यूम अभी आऊंगा मैं आपके पास। अर्जुन जी बोलिए।
प्रदीप जी आप राजनीतिक एक्सपर्ट हैं, आप पार्टी को कहीं लेकर ना जाएं। मुझे लगता है कहीं ना कहीं इनेलो से आपको दिक्कत हो रही है। लेकिन मैं बता दूं कि इंडियन नेशनल लोकदल हमेशा से लोगों के साथ रही है। आपने पॉलिटिकल नाम लेके बोला कि आप जनता के मुद्दे बुनाते नहीं, हमने जनता के मुद्दे बुनाए हैं, हमने जनता के साथ खड़ा है।
प्रदीप जी,
चाहे विधानसभा की बात हो, चाहे विधानसभा की बात, एक अकेला विधायक होते हुए भी हमने विधानसभा में बोलने का काम किया। कांग्रेस तो बोलती नहीं थी, विपक्ष अगर कोई काम कर रहा था, पेंशन कटी।
कांग्रेस बोलती नहीं है। जी जी,
अभी Haryana प्रदेश में पेंशन कटी है, अकेले यमुनानगर में 36,000 पेंशन कटी। किसने प्रदर्शन किया? प्रत्येक जिला मुख्यालय पर इंडियन नेशनल लोकदल ने प्रदर्शन किया। जब भी कोई जनता की कोई भी बात हो उसको उठाने का काम अगर किया है तो इंडियन नेशनल लोकदल ने किया है। और इंडियन नेशनल लोकदल हमेशा से जनता के बीच में रहती है। मुझे लगता है प्रदीप जी कहीं ना कहीं इंडियन नेशनल लोकदल से रुष्ट हो रहे हैं, लेकिन ऐसा उनका नहीं होना चाहिए। वो एक राजनीतिक विश्लेषण के रूप में बैठे हैं।
कौन किससे रुष्ट हो रहा है सर, ये तो आप अंदाजा लगा रहे हैं ना, आप चाह रहे हैं कि वो आपके हक में बोले।
मैं तो बार बार ये पूछ रहा हूं कि चूक कहाँ हुई, आप लोगों से चूक
प्रदीप जी,
उन्होंने टारगेट किया, हमसे कोई चूक नहीं।
कहाँ हुई?
हमने इलाहाबाद में भी जीत दर्ज की और आने वाले विधानसभा के जो उपचुनाव हो रहा है उसमें भी इंडियन नेशनल लोकदल जीत दर्ज करेगी।
नहीं, वो आपसे रुष्ट हो रहे हैं, आपसे दुखी हो रहे हैं या फिर आपके पक्ष में नहीं बोल रहे हैं, हो सकता है आपको बुरा लग रहा हो, लेकिन वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहे हैं।
नहीं नहीं, मैंने देखिए,
जब आपका टर्न था तो आप कहाँ थे?
क्या कह रहे हो सर, आपकी आवाज नहीं आ रही।
जब आपका टर्न था, जब आप थे तो आपके समय में क्या क्या स्थिति थी, वो ये कहना चाह रहे हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से।
देखिए, मैं अपने समय की बता दूं कि
अब क्या आप जो है अपने शब्दों को उनके जुबान में डालोगे सर?
नहीं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। उन्होंने मुझसे सवाल किया कि इंडियन नेशनल लोकदल के प्रवक्ता ने ये बोला, मैं उनकी बात का इसलिए जवाब दे रहा हूँ, नहीं तो मुझे कोई जरूरत नहीं थी।
भाटी साहब आ रहा हूं।
मैं अपनी बात रखता था और रखूंगा। इंडियन नेशनल लोकदल मैं बता रहा हूँ, जब भी बात होती है, जब हमारी सरकार आई, हमने हर तरह के काम किए, लोगों के बीच में बैठकर। आज मुख्यमंत्री जी कहाँ जा रहे हैं, प्रधानमंत्री जी कोई डिबेट नहीं कर रहे हैं। वही Kuldeep Bishnoi है ना जो प्रधानमंत्री जी को कहता था कि ये दुनिया का सबसे झूठा आदमी है। Kuldeep Bishnoi जी ने ये बोला था, आज वो दूध का दूल्हा हो गया, वहां बीजेपी में जाके वो साफ हो गया। तो इस तरह से लोगों को गुमराह करने की जरूरत नहीं है। आज की जनता समझदार है, आज की पूरे प्रदेश की जनता, आदमपुर के साथ साथ पूरे प्रदेश की जनता समझ चुकी है कि कौन अपना है कौन बेगाना है।
अच्छा अर्जुन जी, मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछता हूं।
जी जी
अगर परिस्थितियां बदली Haryana में और आईएनडी फिर बीजेपी के साथ गई तो आप क्या कहोगे?
जी जी। देखिए, इंडियन नेशनल लोकदल, मैं खुद अपने नेताओं की तरफ से, अपनी पार्टी की तरफ से कह रहा हूं कि कभी भी जो पार्टी किसानों के विरोधी हो, जो पार्टी मजदूर के विरोधी हो, जो Haryana प्रदेश के में हो, वो आज की मैं बात करूं, अभय सिंह जी ने भी बयान दिया है कि हम कभी भी भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जाएंगे, बिल्कुल नहीं जाएंगे। हम Haryana प्रदेश की जनता के लिए काम करेंगे, हमेशा से काम करेंगे। मैं आज आपको कह रहा हूं कि इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी कभी भी इंडियन नेशनल लोकदल के साथ नहीं जाएगी।
ठीक है, नेशनल टेल, ठीक है, आपने अपनी बात पूरी कर दी। भाटी साहब कुछ कह रहे हैं। भाटी जी, कांग्रेस प्रवक्ता भी आपसे खफा हैं, आपसे जो है आरोप लगा रहे हैं कि धरातल पर जो है किस तरीके से स्कूली छात्राएं, किस तरीके से बच्चे से लेकर किसान दुखी हैं लगातार जो है।
मैं अभी अभी जवाब अभी दे रहा हूँ। मैं सारी चीज का नंबर एक बात, मैं सबसे पहले तो अर्जुन जी की बात करता हूँ।
जी जी जी। हम्म
अर्जुन जी, आप लंबी चौड़े बातें कर रहे हैं। आप प्रदीप जी ने आपको आईना दिखाया तो प्रदीप जी को ही पॉलिटिकल आपने डिक्लेयर कर दिया।
लंबी चौड़ी नहीं कर रहा हूं, सच्चाई बता रहा हूं।
अरे प्रदीप जी तो राजनीतिक एक्सपर्ट हैं और ये आज से नहीं पिछले 10-20 साल से एक्सपर्ट का काम कर रहे हैं।
नहीं, प्रदीप जी ने मेरे को मेरा नाम लेकर बोला था, प्रदीप जी ने मेरे से सवाल किया था, मैंने उसका जवाब दिया।
सुन लो भाई, बंद कराइए इनको।
हम्म।
गौरव जी बिल्कुल बीच में देखिए, मैं कभी इस बात के लिए कभी भी इस बात को अच्छा नहीं समझता कोई बीच में बोले।
प्रदीप जी ने मेरे से सवाल किया था, मैंने इसलिए उनका जवाब दिया।
जब उनको समय दिया है तो क्यों बीच में बोल रहे हैं? आप सुन लीजिए जरा। मीठा मीठा।
आपने पूछा प्रदीप जी की बात को।
ठीक है ठीक है ठीक है,
मीठा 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 तो INLD खाए और कड़वा जो है थू, ये इनका फार्मूला है,
हाँ,
अच्छा, दो विधायक होते थे आपके, वो भी INLD के साथ।
ये इनका फार्मूला है। जब सुन लीजिए आप जरा, ये बीच में ना बोलिए, इंटरप्ट ना करिए गौरव जी, चुप कराइए, इनका वॉल्यूम कम कीजिए।
इतनी बड़ी बड़ी बातें नहीं करनी चाहिए। आपके दो
हम्म
जब अभय चौटाला रिजाइन करते हैं तो वो बहुत अच्छा काम है जो Haryana का करोड़ों रुपए डुबाया, और जब Kuldeep Bishnoi रिजाइन करते हैं तो बहुत बुरा है।
विधायक होते थे, दो विधायक आपके, वो तो किसानों के लिए करते हैं जब पूरे देश में आंदोलन हो रहा था,
ये दोहरे मापदंड नहीं चलने वाले।
किसके लिए किया Kuldeep Bishnoi जी ने?
दूसरी बात, आप ऐसी स्टेटमेंट कोट कर रहे हैं जो कभी भी आज तक कोई स्टेटमेंट इस तरह की हुई नहीं।
किसके लिए?
दूसरी बात, वो उस समय कांग्रेस में थे, उन्होंने क्या कहा, क्या परिस्थिति, आज वो भाजपा में है, भाजपा के नेता है वो।
हम्म
इसलिए दूसरी बात, आप सुन लीजिए जरा, अभी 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 राज्यसभा में INLD कहाँ थी?
आपको अच्छा लग रहा है जब मोदी जी बोल रहे थे चोर, सबसे झूठा आदमी, सबसे झूठा आदमी, देश दुनिया का सबसे झूठा आदमी।
आप सुन लीजिए पहले, तो आप फालतू का जो है उतना बोलिए ना, जो आपको टर्न दिया उस पर बोलिए, आप बीच में इंटरप्ट कर रहे हैं, अच्छी बात नहीं है। सुन लीजिए, आप राज्यसभा में आपने कहाँ वोट किया?
नहीं, आप अगर गलत बोलोगे तो उसका जवाब देना पड़ेगा।
इसलिए ये सब दोहरे मापदंड ठीक नहीं है।
निर्दलीय विधायक को, निर्दलीय विधायक को वोट किया, निर्दलीय उम्मीदवार को,
आप सुन लीजिए जरा, आप सुन लीजिए। दूसरी बात,
हम्म
निर्दलीय उम्मीदवार को वोट किया हमने।
ना INLD के पास जन समर्थन है, ना INLD को प्रदेश में किसी तरह का जनता ने अब तक कोई एक ही विधायक पहले थे, एक विधायक आज हैं, न पार्टी का कहीं कोई नामो निशान है।
निकाय चुनाव में हमने कितने वोट परसेंट लिया?
इसलिए ठीक है, आप सुन लीजिए भाई, बीच में ना इंटरप्ट करिए, आप अपनी बात आप अपने मन से कहना जाके सुन लीजिए।
नहीं, क्यों ना कहिए, अगर आप गलत बात करेंगे उसका जवाब देना पड़ेगा।
दूसरी बात, मैं कांग्रेस के साथी को बताना चाहूंगा, बड़ी लंबी चौड़ी बातें कर रहे थे कि एक तो वो बताइए, अभी मारुति कंपनी जिसको कांग्रेस ने गुरुग्राम से उखाड़ करके फेंक दिया था, वही मारुति कंपनी का सोनीपत में उद्घाटन हुआ है।
हम्म हम्म
आपको एक ये बात बता देता हूं। इसलिए जो कांग्रेस ने उजाड़ने का Haryana प्रदेश में 10 साल के अंदर अपने कार्यकाल में काम किया, वो आज भारतीय जनता पार्टी ने पिछले 5 साल में और इस 3 साल के टेन्योर में जेजेपी के साथ Haryana प्रदेश में नए उद्योग लगाने का काम, नए, आप देखिए, मैं आपको एक ही बात बताता हूं, जब कांग्रेस थी उस समय वो हाईवे क्यों नहीं तैयार हुए थे, KMP क्यों नहीं तैयार हुआ था, चंडीगढ़ का जो रोड है वो क्यों नहीं तैयार हुआ था, आज कैसे तैयार हो गए?
ठीक है। हम्म
क्योंकि पार्टी की विल थी, पार्टी की इच्छा शक्ति थी, दृढ़ इच्छा शक्ति थी। और पूरे प्रदेश में डिजिटलाइजेशन, आप चुप कराइए गौरव जी, इनको
चंडीगढ़ हाईवे के किसानों की सड़कें भी रुकी पड़ी है,
अर्जुन जी, मैं आपके पास आ रहा हूं फाइनल कमेंट के लिए, वक्त थोड़ा सा कम है जी सर, थोड़ा सा जल्दी।
जरा डिस्टर्ब ना करें प्लीज। दूसरी बात, पूरे प्रदेश में डिजिटलाइजेशन करके करप्शन को जीरो पर लाने का काम, हम ये नहीं कहते कि बिल्कुल खत्म हो गया है, लेकिन उसको कम करने का काम और नीचे जीरो तक लाने का काम ये भारतीय जनता पार्टी ने पिछले 5 साल में और अब गठबंधन में जेजेपी के साथ किया।
हम्म
जो घोटालेबाज, जो ब्लैकमेलर, पर्ची और खर्ची तो कांग्रेस की पूरी दुनिया जानती है, उसको बंद कराया।
हम्म
और जो जिस तरह ब्लैक मार्केटिंग कर रहे थे उनको सलाखों के पीछे करने का काम भी भारतीय जनता पार्टी ने किया, अब जेजेपी गठबंधन के साथ भी किया।
ठीक है ठीक है ठीक है।
उसके बाद कभी धोखेबाज की बात करते हैं आप। एक बात देखिए, अजय यादव जिस तरह की स्टेटमेंट देते हैं, किरण चौधरी पूरे प्रदेश में एक अपना एजेंडा बना करके पूरे प्रदेश में भ्रमण के लिए निकल गई, ये क्या है?
ठीक है, आ रहा हूं मैं आपके पास।
आप कहते हैं नहीं, आपने भाजपा के नेताओं के नाम गिनवा दिए, आपने सीआईडी मुख्यमंत्री, सीआईडी हमेशा मुख्यमंत्री जी के पास रही है। सीआईडी जो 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 पूरा जो प्रदेश का जो वो उसकी सूचना है वो सीएम को आती है, उसमें गलत कहाँ है?
ठीक है ठीक है सर, समय का अभाव है। जोगिंद्र जी 20 सेकंड में अपना फाइनल कमेंट सर। जोगिंद्र जी 20 सेकंड।
इसलिए कांग्रेस में कितना ग्रुप है, कितनी कांग्रेस है, ये आप बता नहीं पाए।
भाटी साहब समय का अभाव है, दूसरे लोगों को फाइनल कमेंट लेने दीजिए मुझे, मैं फाइनल कमेंट की तरफ बढ़ रहा हूं।
और निश्चित तौर पर ये जो
जोगिंद्र जी कुछ कहना चाह रहे थे, 20 सेकंड।
देखिए, सारा का सारा वर्ग जो है नाराज है। सैकड़ों सैकड़ों लोग रोजाना आदमपुर में कांग्रेस को ज्वाइन कर रहे हैं दोबारा से, और भजनलाल परिवार के जो बिल्कुल सिपहसालार लोग थे वो कांग्रेस को ज्वाइन कर रहे हैं।
ठीक है, सारा वर्ग जो है नाराज है।
प्रदीप बेनीवाल ने भी कुछ दिन पहले सैकड़ों कार्यकर्ताओं के साथ कांग्रेस का दामन थामा है। तो वहां पर जो जिस तरीके से लोग रोजाना कांग्रेस को ज्वाइन कर रहे हैं, इस प्रकार सारे मुद्दों पर घेरने का विपक्ष काम करेगा और कांग्रेस वहां पर अपने जो कैंडिडेट को सर्वे करके
ओके अर्जुन जी, अर्जुन जी 20 सेकंड।
अभी
जी जी
उतारेगी और कांग्रेस का कैंडिडेट वहां पर जीतेगा।
भाटी साहब ने कहा कि चंडीगढ़ हाईवे बनवाया, चंडीगढ़ हाईवे के मुआवजा अब तक नहीं मिला किसानों को।
सर 20 सेकंड, 20 सेकंड सर
देखिए, चंडीगढ़ हाईवे का मुआवजा अब तक नहीं मिला किसानों को, दादूपुर नलवी नहर का मुआवजा अब तक नहीं मिला किसानों को।
आप जी
दूसरी बात, जो शिक्षा, बेरोजगारी, महंगाई, प्रदेश के जो मुद्दे हैं, जो जनता चाहती है, उन मुद्दों को लेकर हम चुनाव में उतरेंगे और इंडियन नेशनल लोकदल पूरी तरह से जीत कर वहां से जाएगी।
ठीक है, चुनाव में मुद्दों को लेकर, ज्वलंत मुद्दों को लेकर धरातल पर उतरेंगे। प्रदीप जी 10 सेकंड में मैं आपके पास आ रहा हूं कि ये जो है तीनों बातों से सहमत है, किस तरीके से जनता कहां जा रही है।
देखिए, मैं आपको बताऊं गौरव कि आदमपुर का चुनाव वाकई Kuldeep Bishnoi और भजनलाल परिवार की प्रतिष्ठा का चुनाव है।
10 सेकंड सर, छोटा सा संक्षेप में। जी
बीजेपी का वहां कोई बहुत ज्यादा आधार नहीं है, ना ही पिछले चुनावों के परिणामों को देख लें तो अपनी इमेज बचाने के लिए Kuldeep Bishnoi, अब देखिए चुनाव में हर नेता चुनाव में जाता है, लोगों से समर्थन भी मांगता है, हाथ भी जोड़ता है, पैर भी पड़ते हैं, हर तरह।
जी जी ठीक है सर, माफी चाहूंगा आपको बीच में रोक रहा हूं चूंकि समय का अभाव है। हुकम सिंह भाटी जी बीजेपी प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े, अर्जुन सुडैल, जोगिंदर मोर और प्रदीप नरूला जी, आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ Masla में जुड़ने के लिए। फिलहाल बुलेटिन में इतना ही, नमस्कार।